बाका में कोरोना संक्रमन का दैरा बढ़ गिया है एक और पुजिटिव मिलने से बाका में हड़कमप मच गया है बाका जिला में कोरोना संकर गहरा गया है जिले में आज एक और कोरोना पोजिटिव मिलने की पुष्टी हुई स्वास्त विभा के प्रधान सचीब संजे कुमार ने ट्वीट कर बाका में एक और संदिक दिके कोरोना पोजिटिव होने की पुष्टी की है बाका जिला अंतरगत बिलहर परखंड के बिसनपूर गाउनिवासी 36 वर्सिय पुरूस के कोरोना पोजिटिव होनी की पुष्टी बिहार के स्वास्त सचीप संजे कुमार ने की यह बैक्ती पर सो रात से ही आसोलेसन में था इस बैक्ती की ट्रेवल हिस्ट्री मुंबई के धारावी एरिया से सुरू होकर बाका के मैनमा और बिलहर के बिसनपूर तक रही अमरपूर परखंड अंतरगत कौसलपूर निवासी 45 वर्षी बैक्ती में कोरोना पोजिटिव होने के पुष्टी दो दिन पूर भी हुई थी उसके बाद मुंबई से एम्बूलेंस पर बाका जले तक की यात्रा करने वालों में बिलहर के बिसनपूर गाउं का यह बैक्ती भी सामिल था कौसलपूर के ग्रामिन में कोरोना पोजिटिव मिलने के बाद ट्रेसिंग कर इस बैक्ती के साथ-साथ अमरपूर परखंड अंतरगत मैनमा गाउनिवासी एक बैक्ती को भी परसोरा थी आईसलेशन में भेजा गया है आधिकारिक सुत्रों के मुताबिक परसोरा थी दोनों के सैंपल जाज के लिए भेजे गए थे आज दोपहर के बुलेटिन के अधार पर राज के स्वास्त विभा के परधान सचीब ने बिलहर के बिसनपूर निवासी इस बैक्ती में कोरुना पोजेटिव होने की बाद की पुष्टी की है मैनमा की बैक्ती की रिपोर्ट को लेकर अभी तक कोई बुलेटिन जारी भी रिपोर्ट जारी की जाएगी ग्यातो कि मैनमा गाउ की जिस बैक्ती की रिपोर्ट आना भी सेस है उसकी मा कदेहांत मुंबई में हुआ था जिसे अम्बूलियंस से उनके गाउन लाया गया था उसी अम्बूलियंस पर कॉसलपूर का बैक्ती भी मुंबई से भागलपूर तक साथ आया था एक अन्य बैक्ती जो भागलपूर जिला अंतरगत संहौला परखंड के महियामा गाउं का है उसे भी कोरोना पॉजिटिव होने की पुष्टी की गई है दोनों का इलाज भागलपूर उस्पताल में चल रहा इसी बीच दोनों के कांटेक्ट में आये लोगों की पहचान कर उन्हें कुरिंटीन कर दिया गया है ऐसे लोगों के संख्या करीब दो दर्जन है बाका जिला में कोरोना का दूसरा पॉजिटिव केस आने के बाद जिले में हड़कंप मच गया है प्रसासन और स्वास्त विभाग इस्तिती से निपटने के लिए लगातार तैयारियां कर रही है प्रसासन ने लॉकडाउन एवं सोसल डिस्टेंसिंग को मुकमल तरीके से लागो करने की आमजंता से अपील की है अनुमंडल का रियाले में रमजान को लेकर HDM मनोश कुमार चौधरी की अध्चता में सांती समीती की बैठक हुई इसमें HDM संतोस कुमार, HDPO दिनेश चंसी वास्तब, सियो सुजीत कुमार, थानाध्यच राजेस कुमार ज्छा मुक्य रूप से उपस्थित थे HDM मनोश चौधरी ने सभी मस्जित के मौलाना से सोसल डिस्टेंस का पालन करने के साथ रमजान मनाने को कहा HDM ने कहा कि लॉकडाउन 3 मई तक है लेकिन कुरोना के संक्रमन को देखते हुए रमजान मा में तरावी वा जुमे की नवाज को घर में ही पढ़ें साथी लॉकडाउन का पालन करने को कहा गया HDPO ने मौलाना से कहा कि आप लोग अपने समुदाय की लोगों से घर में रहकर नवाज पढ़ने के लिए कहें कोरोना के संक्रमन को देखते हुए सरकार ने रमजान में अपने अपने घर में ही नवाज अता करने के निर्देश दिये हैं साथी कोई भी आदमी नियम का उलंगन करते पकड़ा जाएगा तो उसके खिलाप कानूनी कारवाई की जाएगी बैठक में मौजूद सभी मौलाना ने अधिकारियों की बाद पर रजामन दी जताई मौके पर जामा मस्जित के मौलाना मुनुरुदिन, मलिक टोला मस्जित के मौलाना यूनूस सलीम मौजूद थे बैठक में जो सरकार के निजेश है उसका पूरी तरस अनुपालन किया जाएगा, सोसल डिस्टनसिंग का पालन किया जाएगा, लौगों का अनुपालन किया जाएगगा बाका जिला में दो बैक्तियों के कुरुनावरत से संक्रमित होने की पुष्टी के साथ ही जहां जिला को अलट कर दिया गया है वहीं दूसरी और अभी भी हार्ट बजार में सोचल डिस्टेंसीं का पालन नहीं किया जा रहा है पंजवारा बजार में सुक्रवार को थाना के पास ही लगे बाजार में काफी भीड देखने को मिल रही है और समाजिक दूरी की धचिया उड़ाई जा रही है बाका जिले में लॉकडाउन को धारदार बनाने के लिए प्रसासन फूल एक्सन मोड में दिख रही है और जिले से जुड़ी सीमाओ पर कली निगरानी की जा रही है इसी कली में सुक्रवार को बाराहट परखन के बीडियो ससीभू संसा और सीओ सरत मंडल ने बारी बारी से पंजवारा इस्तित जारकंड बॉर्डर चेक पोश्ट पर चल रही गतिवी धियों का निरिच्छन किया और बॉर्डर पर कली सकती बरतने का निर्देश दिया मुखे पर आंगनवाली केंद्र संखिया 163 पर परिविच्छक मुहम्मद अहमद हुसेन, सेवीका रानी भारती, मुखिया भोला पास्वान और विकास मित्रिक कैलास दास मौजूद रहे बाका के पंजवारा के हटिया टोला में गुरुवार को एक महिला गैस पर चाय बनाने के क्रम में गंभी रूप से जुलस गई आनन फानन में गंभी रूप से घायल महिला को हेल्थ एन विल्नस सेंटर पंजवारा ले जाया गया महिला सपना देभी पती संतो सा तीन बच्चों की मा है